हेलो एवरीवन, इस वीडियो में देखेंगे reasoning का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं और इसमें आपको सबसे आसान Trick बताएंगे। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा। यहाँ देखिए जी एच होता है तो यहाँ पे क्या लिखा, H H I H G लिखा है, तो यहाँ से ऐसे लिखा है। उसके बाद क्या होता है, आई जे होता है तो इस प्रकार से लिखा है। उसके बाद क्या होता है, के और एल होता है तो इस प्रकार से लिखा है। एम और एन इस प्रकार से है, तो आगे कैसे होगा, इधर से होगा। तो एम के बाद क्या होता है, एम एन ओ पी होता है, तो ओ यहाँ इधर से होगा और पी ऐसे होगा। तो देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताएं। पुरुष, पिता और इंजीनियर। जब भी वेन डायग्राम का क्वेश्चन आएगा तब शब्दों पर विचार करना है और उससे रिलेट करना है। पिता जो होगा वह पुरुष ही होगा ये, और इंजीनियर, कुछ इंजीनियर पिता होंगे और कुछ इंजीनियर पुरुष का भी इस प्रकार से होगा। तो सबसे पहले ये पुरुष का बन जाएगा, इसके अंदर पिता का आ जाएगा और कुछ इंजीनियर यहाँ से ये हो जाएगा। तो ऐसा देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई, माइनस का अर्थ भाग, मल्टीप्लाई का अर्थ प्लस और भाग का अर्थ माइनस है तो 225 भाग 5 plus 96 minus three multiply thirty one का मान क्या होगा। तो देखिए सिंबल को चेंज करना है, यहाँ भाग का है तो भाग का मतलब यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, मल यहाँ से भाग का मल अर्थ इस जगह देखिए भाग का अर्थ क्या दिया गया है, घटाव का, माइनस का। तो यहाँ से लिखेंगे 225 माइनस है, यहाँ पे माइनस लिखेंगे भाग का अर्थ, यहाँ देखिए भाग का अर्थ माइनस है, माइनस फाइव। फिर क्या बोल रहा है यहाँ पे, प्लस का अर्थ, प्लस का अर्थ प्लस का अर्थ यहाँ पे खोजना है। देखिए प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई 96। फिर माइनस का अर्थ क्या दिया है, माइनस का अर्थ यहाँ पे खोजना है आपको, माइनस का अर्थ क्या है, यहाँ पे भाग है, तो यहाँ से भाग का चिन्ह देंगे और यहाँ पे थ्री है। फिर मल्टीप्लाई का, मल्टीप्लाई का देखेंगे क्या दिया गया, मल्टीप्लाई का मतलब प्लस है, यहाँ से लिखेंगे प्लस। अब छियानवे को तीन से भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा बत्तीस। तो यहाँ लिखें पाँच गुना बत्तीस प्लस थर्टी वन इकतीस और यहाँ पे माइनस है दो सौ पच्चीस। तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई अब हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लेंगे एक सौ साठ आ जाएगा, प्लस यहाँ पे इकतीस है और इधर कितना है दो सौ पच्चीस। तो पहले क्या होता है प्लस होगा उसके बाद माइनस होगा, तो 225 प्लस इकतीस जोड़ लेंगे, कितना आ जाएगा दो सौ और दो सौ छप्पन में एक सौ साठ घटा लेंगे, कितना आ जाएगा? छियानवे। छियानवे देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है। नीचे दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन मार्क यहाँ पे है, या तो ये अड़तीस और बयालीस को क्या करें जो चवालीस आ जाए, या तो बयालीस और सैंतीस को क्या करें, बयालीस और ये तेईस को क्या करें जो सैंतीस आ जाए। देखिए दोनों तरह से सोच सकते हैं। अगर यहाँ पे अड़तीस और बयालीस का अंतर कर लेंगे, घटा लेंगे, कितना आ जाएगा? चार, और चार को ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा, ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा? चौवालीस। तो यहाँ वाला चौवालीस बीच वाला दिया है। आगे भी यहाँ भी वही करना है। अट्ठाईस और तेईस का अंतर कितना होता है? पाँच, पाँच को ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ग्यारह से गुना कर लेंगे, कितना आ जाएगा? पचपन। आगे भी यहाँ पे देखेंगे सैंतीस और उनचालीस का अंतर कितना है? दो का, इसको भी ग्यारह से गुना कर लेंगे, कितना आ जाएगा? बाईस। बाईस देखिए ऑप्शन नंबर ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नीचे दी गई आकृति में कुल कितने त्रिभुज हैं। सबसे पहले नंबरिंग करना है। यहाँ पे देखिए त्रिभुज दिख रहा होगा आपको, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ से ये पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह हो गया। अब दो दो मिलके एक बनाएगा, बारह के बाद यहाँ पे देखिए ये तीन और चार मिलके एक बनाएगा, तेरह, पाँच और छः चौदह, सात और आठ, और ये तो यहाँ से कितना आ गया, ये चार आ गया। अब देखिए ये दोनों ग्यारह और नौ भी एक मिल बनेगा और इधर से भी बनेगा, दो हो गया, फिर ये बारह और ग्यारह बनेगा, और ये यहाँ से ऐसे देख सकते हैं ये दोनों मिलके बनाएगा तो यहाँ से भी चार आ जाएगा। बारह चार सोलह चार कितना आ जाएगा? बीस। बीस देखिए ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए विकल्प अन्य विकल्पों से भिन्न है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले एपीजे अब्दुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम क्या है, ये क्या है? राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति, यहाँ पे राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति हैं। ये राजीव गांधी क्या है, और प्रणब मुखर्जी भी, ये भी राष्ट्रपति हैं। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल भी, प्रतिभा पाटिल भी पूर्व राष्ट्रपति हैं। तो यहाँ पे अलग कौन सा हो जाएगा? गांधी, ये कौन प्रधानमंत्री है, मंत्री है, जाएगा ऑप्शन नंबर अलग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह क्या आएगा? छः तीन चार तेरह बिरासी क्वेश्चन मार्क। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये तरीका से बनेगा और यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर यहाँ पे छः को एक से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा? छः, और छः में तीन घटा लेंगे, छः में तीन घटा लेंगे कितना आ जाएगा? तीन, तीन आ जाएगा।
तीन को, ये वाला तीन को तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, कितना आ जाएगा नाइन, और नाइन में फाइव घटा लेंगे कितना आ जाएगा चार। अब देखिए यहाँ पे चार जो आया, चार को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, एक तीन पाँच, तो यहाँ पे देखिए पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा बीस, और बीस में पाँच यहाँ घटाए तो यहाँ सात घटाएंगे, दो तीन पाँच सात नौ, पहले सात तो यहाँ तेरह आ जाएगा। फिर तेरह को किससे मल्टीप्लाई करना होगा, एक तीन पाँच, इसको सात से मल्टीप्लाई करना होगा, कितना आ जाएगा इक्यानवे, नाइन्टी वन, इक्यानवे को नौ, नौ घटा लेंगे फिर से यहाँ कितना आ जाएगा बिरासी, यहाँ पे देखिए बिरासी है। फिर बिरासी को किससे मल्टीप्लाई करना होगा, सात से किए तो आगे करना होगा नौ से, नौ से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा सात सौ अड़तीस, सात सौ अड़तीस में कितना घटाएंगे तीन पाँच सात नौ, यहाँ घटाएंगे ग्यारह, ग्यारह घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा सात सौ सत्ताईस, सात सौ सत्ताईस देखिए ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में जो अलग है उसे ज्ञात कीजिए। इसमें से अलग है वही आंसर बताना है। कैसे बना सकते हैं ध्यान से समझिए। देखिए एक सौ तेईस, तिरासी, इक्यावन, तेईस और ग्यारह है। तो अगर यहाँ पे इसका स्क्वायर देखिए, ये ग्यारह का स्क्वायर प्लस दो करेंगे कितना एक सौ तेईस आ जाएगा। ये नौ का स्क्वायर करेंगे तो तिरासी आ जाएगा। ये सात का स्क्वायर, सात का स्क्वायर प्लस दो कर लेंगे तो इक्यावन आ जाएगा। ये तेईस जो है पाँच का स्क्वायर माइनस दो करेंगे, पाँच का स्क्वायर माइनस दो करेंगे तब आएगा तेईस। और यहाँ पे ग्यारह जो है ये तीन का स्क्वायर प्लस टू कर लेंगे तो आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सभी में प्लस टू हो रहा है, स्क्वायर हो रहा है, लेकिन यहाँ पे माइनस हो रहा है, स्क्वायर हो रहा है, तो यही अलग हो जाएगा। तो तेईस देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। यहाँ पे चार छः दस अठारह चौंतीस क्वेश्चन मार्क है। तो चलिए देखते हैं, अगर यहाँ पे चार का दो गुना कर लेंगे, चार को दो गुना कर लेंगे कितना आ जाएगा आठ, आठ में दो घटा लेंगे कितना आ जाएगा छः, तो यहाँ वाला छः दिया गया। फिर छः को दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा बारह, बारह में दो घटा लेंगे कितना आ जाएगा दस, तो आगे वाला दस दिया गया है। उसी प्रकार दस को दो गुना से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा बीस, बीस में दो घटा लेंगे कितना आ जाएगा अठारह। फिर अठारह को दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा छत्तीस, छत्तीस में दो घटा लेंगे कितना आ जाएगा चौंतीस, यहाँ वाला आगे वाला दिया गया है। फिर चौंतीस दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, चार दो ना आठ, तीन दो सठ आगे में से कितना आ जाएगा में है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। टी पी की बहू है, पी को एक बेटी यू डब्लू का टी से क्या रिश्ता है? सबसे पहले पी की बहू टी है तो यहाँ पे लिखेंगे पी, पी की बहू टी है तो इसका बेटा होगा, उसके बाद ही बहू होगा, तो यहाँ लिखेंगे ये कौन है, टी बहू है, तो यहाँ इसको माइनस से भी नोट करेंगे। अब देखिए पी की एक बे, बेटी यू है, इसका पी का बेटी है, यहाँ पे यू है, इसको माइनस कर लेंगे यू। आगे बोला और एक बेटा डब्लू है, तो यहाँ पे बेटा डब्लू का टी से क्या है, ये डब्लू और टी का रिश्ता क्या है, पति पत्नी है, लेकिन पूछ रहा है डब्लू टी का डब्लू जो है टी का कौन लगेगा, डब्लू टी का कौन लगेगा, तो यहाँ से पति होगा। तो पति देखिए ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।